Hello guys, this is Parminder और welcome to my channel. और आज जो है हम Series शुरू करने वाले हैं gta 5 की। ये शायद मेरी पहली Series है जीटीए में, शायद नहीं ऑब्वियसली पहली Series है क्योंकि अभी तो चैनल शुरू किया है और मुझे नहीं पता ये कैसे जाने वाला है। पर अगर ये आपको पसंद आती है at the end of this video तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें सो that मैं और एपिसोड्स लेके आ सकूँ इस Series के। तो फ़िलहाल जो सिनेरियो है उसमें क्या है कि, अ, फ्रैंकलिन जो है, फ्रैंकलिन अभी अभी जेल से छूटा है। इसको किसी कारण अरेस्ट कर लिया गया था और ये अभी अभी जेल से छूटा है और इसके पास अब कोई काम नहीं है करने के लिए। इसने बहुत साल जेल में काटे हैं तो इसके पास कोई काम नहीं है, कुछ नहीं है। तो हमने सोचा चलो हम बाहर ही चलते हैं, अभी थोड़ा फ्री हुए हैं। तो पुलिस वालों ने हमें दी है एक बनियान और एक जॉकर जंपर्स टाइप है, कुछ तो दिया है पहनने के लिए। चलो उसी भरोसे हम लोग पहन के पुलिस स्टेशन से बाहर जाते हैं। और रात को अब भूख भी लगी है, उन्होंने डिनर के लिए कुछ दिया नहीं था, तो फिर अभी भूख भी लगी हुई है बहुत ज़्यादा फ्रैंकलिन को। तो अभी फ्रैंकलिन सोच रहा है कि मैं जाता हूँ कहीं कुछ खा के, पहले खा पी के आज रात का कुछ जुगाड़ करता हूँ। ओ भाई ध्यान से, thank you. मैं बहुत टाइम बाद बाहर निकला हूँ तो मेरे को पता नहीं है रोड कैसे क्रॉस करते हैं। Thank you aunty. चलो ओके, आंटी गई। और फ्रैंकलिन के पास अभी इतने पैसे भी नहीं है, ज़्यादा पैसे भी नहीं है उसको। वही जो लॉकर में से, यहाँ लॉकर बोल रहा हूँ, वही जो प्रिजन में से निकलते समय मिलते हैं वही पैसे मिले हैं। तो गाइस अभी फ्रैंकलिन ने तंदूरी रोटी और नान खा लिया और उसका पेट बहुत ख़राब हो चुका है। तो हम लोग फार्मेसी आए हैं, पर फार्मेसी में कुछ भी नहीं है, फार्मेसी बंद पड़ी है। तो फ्रैंकलिन अब सोच रहा है कि यार क्या करूं क्या करूं। तो फ्रैंकलिन देख रहा है, भाई आपके पास कुछ दवाई ववाई है? आप लोग तो ऑलरेडी कोई दवाई लेके बैठे हुए हो, सिगरेट फूक रहे हो। नहीं मैं नहीं देख रहा आपकी साइड, मैं किसी और से ही ले लूँगा। चलो मेरे को दवाई चाहिए कहीं से, कुछ दवाई मिल जाए या कुछ मिल जाए ना, मेरा पेट दर्द ये थोड़ा जो हो रहा है ये थोड़ा ठीक हो जाए। तो ये पता नहीं किसकी गाड़ी है, लेके चलते हैं, क्या बोलते हो? कोई देख तो नहीं रहा। एक तो पुलिस स्टेशन भी आसपास में ही, ये रहा पुलिस स्टेशन भी थोड़ा दूर पे ही है, पर कोई नहीं, चलो उठा लेते हैं। कोई देख रहा हो या नहीं, जैसे कि अपनी गाड़ी हो, कोई नहीं देख रहा, कोई नहीं देख रहा भाई। हाँ निकाल ली गाड़ी। ओ भाई भाई बचा ले इसे। हम्म, ये कब तक बजता रहेगा ये हॉर्न? हाँ चलो ठीक हो गया है। तो गाइस अभी हम चल रहे हैं कुछ ढूंढने फिरने या फिर घूम फिर के आते हैं। हमें एक नई गाड़ी मिली है, किसी की पड़ी हुई थी, उड़ा ली हमने। तो हम सोच रहे हैं कि थोड़ा घूम फिर आएँ, क्योंकि अभी क्या करना है कुछ भी आइडिया नहीं है। मतलब कि अभी फ्रैंकलिन जो है जस्ट बाहर निकला ही है, तो सोच रहा है कि वो थोड़ा ड्राइव करे। फ्रैंकलिन को गाड़ी चलाना बहुत पसंद है, तो फ्रैंकलिन सोच रहा है कि मैं थोड़ी देर ड्राइव करता हूँ। और ओ भाई ड्राइव करता हूँ, देखो अब कैसे बैलेंस कर लिया ये, मतलब ये फ्रैंकलिन के जगह कोई और होता तो शायद ठोक ठोक भी देता। भाई फ्रैंकलिन के पास ये टैलेंट बहुत तगड़ा है, तो इस वजह से Franklin is like pro in driving. और गाइस अभी इसे थोड़े रेसिंग, फ्रैंकलिन को बहुत रेस करने का मन कर रहा है गाड़ी को, और वो सोच रहा है कि यार थोड़ी तेज़ चला के देखते हैं गाड़ी वाड़ी, थोड़ी मस्ती करते हैं। फ्रैंकलिन के दिमाग में ये चल रहा है कि वो क्या करे अभी, कहाँ रहे, उसके पास ना कुछ घर है ना कुछ है, उसके पास बस अभी वही दिए हुए थोड़े पैसे हैं जो कि उसे अभी जेल से निकलने पे जो मिलते हैं ना, वही पैसे मिले हैं उसे। तो अभी वो सोच रहा है कि क्या करे, तो बस अभी बीच के साइड में कहता है कि थोड़ा ड्राइव करता हूँ और एक घर चाहिए बेसिकली रहने के लिए। तो अगर घर चाहिए तो भाई अगर चोरी करनी है या फिर अगर किसी घर को कब्ज़ा करना है तो फिर यार वो घर भी थोड़ा तगड़ा हो, थोड़ा लेवल वाला हो, बढ़िया हो, कुछ अच्छा हो तो मानते हैं ना। तो इसीलिए अभी थोड़ा ड्राइव पे निकल रहा है, देख रहा है घर वगैरह को, देख रहा है कि कौन सा घर लूटूं मैं, कौन से घर पे डाका डालूं अपना। तो उसे अभी तक कोई घर पसंद नहीं आए हैं। और भाई देखते ही देखते सुबह के सात भी बज गए, पर इसे कोई घर नहीं मिला फ्रैंकलिन को। बस घूमे जा रहे हैं, घूमे जा रहे हैं, घूमे जा रहे हैं, देख रहे हैं कहीं ना कहीं कुछ तो बढ़िया सा। अरे भाई ये हुआ ना बात, अरे घर देखो भाई। सोच रहे हो यहाँ पे सामने पार्क करेंगे तो भाई शक ना हो जाए, तो हम थोड़ा समुंदर के साइड लेके चलते हैं गाड़ी को। ओ भाई क्या लग रहा है घर, क्या लग रहा है घर। ओ यहाँ से भी एंट्री है भाई, सही है यार। किधर पानी के साइड लेके जा रहे हो यार? ये घर तो एकदम मतलब वाव लग रहा है, नीचे से भी पूरी मतलब हर चीज़ एकदम टिप टॉप बना के रखी है इन्होंने। मैं आपको दिखाता हूँ ये घर अच्छे से दिखाता हूँ अभी। अभी फ़िलहाल हम कुछ कोशिश कर रहे हैं <laughs> गाड़ी को बैलेंस करने के। गाड़ी थोड़ी अजीब सी हैंडलिंग की है भाई। घर जो है ना मतलब, तो भाई ये घर क्या प्यारा घर है भाई, पूरा लाल लाल और शीशे ही शीशे, शीशे ही शीशे। और भाई ओ अरे गार्ड्स भी हैं भाई, किसे सही में अंडरवर्ल्ड डॉन का घर, घर लगता है मेरे को तो यार। क्या ही करें, किसी से पूछना पड़ेगा कि किसका घर है, क्या है ये, कोई हमें कुछ आइडिया दे सके इस बारे में तो फिर। यहाँ पे एक बंदा है टाई खड़ा हो, टाई डाल के खड़ा हुआ है, ओके फाइन। अरे ड्रेस मस्त है इसकी, इससे पूछ के देखते हैं। तो हाँ गाइस हमने पूछ लिया इससे और इसने बताया है कि ये एक बहुत बड़े अंडरवर्ल्ड डॉन का घर है और he is one of the biggest underworld don इस एरिया का। और इस एरिया का अंडरवर्ल्ड डॉन है तो भाई सोच लो मतलब उसका लेवल क्या होगा। और इतना बड़ा घर अगर मालिबू में अगर बना के रखा है किसी ने, कितना बड़ा मतलब वो डॉन हो सकता है जिसने इतने बड़े गार्ड्स भी रखे हुए हैं। देखो ऊपर छत पे दो दो दिख रहे हैं मेरे को गार्ड्स। और भाई क्या ही होने वाला है पता नहीं अब।
पर फ्रैंकलिन ने तो सोच लिया है कि उसे घर चाहिए ही चाहिए, मतलब अब मुझे घर चाहिए, इसने सोच लिया है। तो कह रहा है कि अब मेरे को लेके ही रहना है घर। फिर अभी इसके लिए हमें कुछ प्लान बनाना पड़ेगा कि अब हम जाएं और इस घर को कैसे ले सकते हैं, मतलब इस घर पे कब्जा करना है बेसिकली। अगर डॉन के घर पे कब्जा कर रहे हो ना तो भाई आपकी एक रेपुटेशन भी बढ़ेगी स्टेट में कि भाई इतने बड़े घर पे कब्जा कर लिया। कब्जा करने के लिए तो हम ये घर पे भी कब्जा कर सकते हैं जो सामने ऊपर लटक रहा है, पर भाई इस घर का रेपुटेशन देखो ना एकदम हाई लेवल है, तो हमें एक, एक स्टेटस मिलेगा, एक क्लास मिलेगा हमें इसमें। तो इसलिए पहले हम जाके, पहले हम एक काम करते हैं, ड्रोन उड़ा के देखते हैं कि इस घर में क्या क्या है। तो भाई हमने ऑन कर दिया है ड्रोन अपना और ड्रोन छोड़ दिया है। और ये ऐसा ड्रोन है कि वो रडार वडार किसी में नहीं आएगा और ये एकदम बर्ड जैसा है, उन्हें पता ही नहीं चलेगा कि मतलब ये ड्रोन है या क्या है। अगर यहाँ पे जितनी भी सिक्योरिटी है ना खड़ी हुई, उन्हें कुछ नहीं पता चलने वाला। तो भाई घर तो बहुत ही प्यारा लग रहा है यार, ये देखिए भाई। और ये बास्केटबॉल कोर्ट भी है भाई यहाँ पे, ये देखिए यहाँ पे बास्केटबॉल कोर्ट है, हाय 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 मस्त। और ये गार्ड्स खड़े हैं अंदर, भाई गार्ड्स भरे पड़े हैं अंदर मेरे ख्याल से। यहाँ पे ऊपर दो स्नाइपर खड़े हुए हैं, दो नहीं तीन स्नाइपर, एक दो और ये तीसरा स्नाइपर, और इधर भी एक स्नाइपर है। ओके थोड़ा ध्यान रखना पड़ेगा भाई। और अभी पता भी ये चला है, मैंने उस बंदे से बात की थी। ओके यहाँ पे भी एक बंदा है और यहाँ पे भी एक बंदा है, यहाँ पे भी एक बंदा है। भाई कितने बंदे हैं। और ये गराज, ओके यहाँ पे भी एक बंदा है। और बाइक देखो भाई, बाइक ग्रीन कलर की, आए हाय मस्त लग रही है। और यहाँ पे भी भाई, यहाँ पे ऊपर एक बंदा है और यहाँ पे दो गार्ड्स हैं जो कि इस एरिया को प्रोटेक्ट कर रहे हैं, पूरे एरिया को। और भाई गजब घर है, Malabu Beach House, देखो भाई कहने को इतना मस्त लग रहा है, मज़ा ही आ जाएगा। और यहाँ पे स्विमिंग, आई मीन स्विमिंग नहीं, आपको लेटने के लिए, सनबाथ लेने के लिए जगह भी है और स्विमिंग पूल्स भी हैं अलग से। भाई भाई गजब का घर है यार, कुछ भी बोल लो। तो भाई इस घर को हमने लूट के रहना ही है आज, कुछ भी हो जाए। तो अभी हमने कोशिश करनी है कि हमारे पास जो दिए हुए पैसे हैं, हमारे पास वैसे एक बंदा है, जुगाड़ है, उस बंदे से बात करके देखता हूँ और पता करते हैं कि भाई कोई गन वन का अगर हमें कुछ जुगाड़ मिल जाए तो हम जो है आराम से इसके घर में घुस के इन सबको तो आउट कर सकते हैं हम लोग आराम से। इतनी ज़्यादा भी सिक्योरिटी नहीं लग रही मेरे को, बहुत कम लोग हैं, मतलब अगर सिक्योरिटी है बट स्नाइपर वाले खड़े हैं बंदे, पर कम है बहुत। और भाई अभी हमारी बात हुई है इस बंदे से, सिमियन से बात हुई है, और सिमियन ने कहा है कि भाई कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं जुगाड़ कर सकता हूँ, कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है वैसे।
मैं तुम्हारे लिए गन्स की जुगाड़ कर सकता हूँ, तुम मेरे बहुत अच्छे दोस्त हो और इतने सालों बाद बाहर निकले हो तो फिर भाई बनता ही है जुगाड़ करना। अभी हम चलते हैं जल्दी से जहाँ पे हमें गन्स वगैरह मिल सकती हैं। और भाई साथ में ही है आर्मर का, तो मतलब जो जगह है वो पास में ही है, इतनी ज़्यादा दूर भी जाने की हमें ज़रूरत नहीं पड़ेगी। हमें एमुनेशन की दुकान पास में ही मिल गई है, हमें ज़्यादा दूर जाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ी है। ओ भाई, ओ ठोक दी मेरी गाड़ी, बड़ी मुश्किल से चुराई थी, कोई नहीं। चलो इधर देखते हैं, इधर ही कहीं एमुनेशन का दिखा, ये रहा भाई एमुनेशन। हेलो भाई, कुछ गन्स वगैरह दिखाना यार हमें, अच्छी बढ़िया वाली गन्स दिखाना यार, तगड़ी वाली। तो ओके गाइस, अभी ले ली है फ्रैंकलिन ने, फ्रैंकलिन ने पूरी गन्स अपनी इक्विप कर ली हैं। जुगाड़ बहुत ही तगड़ा था, उस बंदे ने आधे के भी आधे रेट में फ्रैंकलिन को इतनी मस्त मस्त गन्स दी हैं। और अभी आप देखो तो फ्रैंकलिन के शेड्स भी भाई एकदम तगड़े, एकदम मस्त। ये तो आंखें मिला के ही हमसे राजी नहीं है भाई, इसके भाव इतने बढ़ गए हैं। तो अभी इसकी ड्रेस भी देखो, इसने जैकेट भी ले ली यहीं से और आर्मर भी खरीद लिया है। आर्मर तो उन्होंने फ्री में दे दिया। तो अभी भाई हमें, हमें उन्होंने दी है गन तगड़ी वाली, ये तीन गनें उन्होंने दी हैं हमें। पिस्टल हमारे पास ऑलरेडी थी, एक ये स्नाइपर दिया है इन्होंने, मार्क्समैन स्नाइपर दी है, और ये एक पिस्टल दी है, और ये एडवांस्ड राइफल दे दिया। भाई नहीं, अंदर रख लो भाई, अभी, अभी नहीं, बंदे आ जाएंगे, कोई ना कोई आ गया तुमसे लड़ने के लिए, गन देख के ही आ जाएंगे बंदे। चलो अभी हम चलते हैं और अभी हम देखते हैं कि कैसे उस घर को लूट सकते हैं हम। हमारा मेन मोटिव अभी ये होना चाहिए कि हम लोग उस घर को लूट लें और पूरा कब्जा जमाना है हमने। लूट लें इन द सेंस छोड़ना नहीं हमने घर, वो घर हमारा है, कब्जा जमाना है हमने। अगर हमने इस शहर में अपनी पहुंच बनानी है तो भाई हमें कब्जा जमाना पड़ेगा भाई यहाँ पे। आ, ये ओके, यहाँ पे सिक्योरिटी वाला भी है भाई, एक सिक्योरिटी वाला भी है यहाँ पे खड़ा हुआ सामने 7709 घर के बाहर। तो यहीं से एंट्रेंस है और कहीं से एंट्रेंस नहीं है, पीछे से एक एंट्रेंस है, पर हम लोग वो एंट्रेंस से नहीं घुसेंगे क्योंकि पीछे भी उन्होंने सिक्योरिटी बहुत टाइट रखी हुई है, चार चार बंदे भाई। अगर हम यहाँ पे खड़ी करेंगे तो शक हो सकता है किसी को भी। तो हम लोग ना इस गाड़ी को कोई सेफ जगह पे खड़े कर देते हैं जहाँ पे पता ना चले कि भाई कोई हाथ वाथ मतलब उंगलियों का निशान लेने के लिए ना आ जाए पुलिस या कुछ, या उनके बंदे ना आ जाए। तो हम यहाँ पे खड़ी कर देते हैं, किसी को शक नहीं होगा, उन्हें लगेगा कि इस घर की गाड़ी है। चलिए भाई अभी हम लोग चलते हैं इस घर को लूटने के लिए। भाई पहले बाहर के सिक्योरिटी गार्ड को उड़ाना है हमने। सिक्योरिटी गार्ड की भी नज़रें बहुत तेज़ होती हैं, तो भाई हमने अभी ऐसा करना है कि उसकी नज़रों के सामने आए बिना ही हमने उसे उड़ाना है। अभी हमें स्नाइपिंग ही करनी पड़ेगी, शुरुआत ही स्नाइपिंग से करनी पड़ेगी लगता है। चलिए दिख रहा है हमें? ओ भाई दिख गया। पर यार ये ट्रैफिक बहुत आ रहा है, ये क्लियर व्यू चाहिए हमें, अच्छा व्यू चाहिए। ये पता नहीं किसका घर है, पर भाई ये पेड़ का कवर हम लेंगे। ये पेड़ का कवर लेके, और ये बंदा दिख रहा है, मार दिया हमने। अब बस इतना होना चाहिए। और कोई है तो नहीं वहाँ पे? नहीं, मेरे नहीं ख्याल से वहाँ पे कोई है। अभी हमने बस भागना है, रोड क्रॉस करनी है। क्या चिल्ला रहे हैं भाई, मेरे को डरा दिया इन्होंने। हाँ, पूरे घर को हम लोग लेने वाले हैं अपने अपनी साइड में। अभी हमने कवर ले लिया है और किसी को नहीं पता लगना चाहिए कि भाई हम लोग जो हैं स्नाइपिंग करके उड़ा रहे हैं बंदों को। तो पहले इस बंदे को उड़ाएंगे। ओके ये गया। और वहाँ पे एक स्नाइपर था, पर वो बंदा दिख नहीं रहा, इसके लिए कोई और पोजीशन ढूंढनी पड़ेगी। मेरे नहीं ख्याल से किसी को शक हुआ है अभी। उस साइड है एक बंदा। भाई गलत लग गई ना गोली, वो मार दिया भाई। और किसी को पता ही नहीं चल रहा है। इनको गोलियां सुनने की इतनी आदत है, अंदर प्रैक्टिस चलती होगी लगता है गोलियों की, गोलियां चलाने की, कि इन्हें लग रहा है कि ड्रिल चल रहा है शायद कोई। तो भाई ये लीजिए, पूरा स्टेल्थ मोड में हमने ख़त्म करना है। किसी को पता नहीं लगना चाहिए कि भाई हम लोग आ रहे हैं। अभी हमें यहीं से नीचे उतरना पड़ेगा लगता है। और भाई खाई है यहाँ पे तो, पर कोई नहीं, हमारे पास भी तरीके हैं। और भाई हम थोड़ा दूर ही जा रहे हैं क्योंकि स्नाइपर है वहाँ पे। स्नाइपर अभी कवर ले लिया हमने। देखना यहाँ से क्लियर एंगल दिख रहा है हमें या नहीं। नहीं दिख रहा भाई, हमें क्लियर एंगल लेना पड़ेगा। ये दिख रहा है हमें। और इस बंदे का ध्यान I think सी साइड पे है। इसको बोला होगा कि सी साइड पे ध्यान रखो, तो इसलिए उसका ध्यान वहीं पे है शायद। ले भाई उड़ा दिए चार बंदे। और कोई है स्नाइपर इनका जिससे हमें बचने की ज़रूरत है? एक बंदा यहाँ पे दिख रहा है मेरे को, पर ग्लास है, ये जाएगी नहीं गोली, वहाँ पे लगेगी नहीं, तो इसे हमें अंदर ही जाके शायद देखना पड़ेगा। पर हम मेन एंट्रेंस से नहीं घुसेंगे, हमें करना पड़ेगा थोड़ा स्विम। भाई साहब हमने थोड़ी एडवांस्ड राइफल ले लेनी है, पर अभी हमने स्विम करके जाना है अंदर। और भाई ये यॉट भी शायद इन्हीं की होगी या पता नहीं किसी और की है, पता नहीं। पर भाई ये घर को अगर हमने ले लिया ना तो भाई अपने पास बहुत ज़्यादा पैसे आने वाले हैं, बहुत ज़्यादा। हम अमीर बनने वाले हैं भाई।
ओके, यहाँ पे जो सिक्योरिटी वाला उसको शक नहीं होना चाहिए, उसके, उसको आवाज़ें नहीं आनी चाहिए, तो हम थोड़ा ध्यान से जाएंगे। ओके, तो हम पहुँच गए दूसरी साइड में। मिट्टी में बहुत पैर घुस रहे हैं, पर हम निकल आए हैं थोड़ा बहुत। भाई इतना बड़ा घर है और बाहर कोई सिक्योरिटी नहीं लगाई है, बताओ। नहीं भाई, यहीं पे बंदे खड़े हैं, मुझे एक थोड़ी सावधानी बरतनी पड़ेगी, क्योंकि मैं अंदर घुस घुसते ही ये लोग मुझे मार देंगे। ये लोग वेट नहीं करने वाले। और ये बंदा देख रहा है, अरे भाई गन गन छुपाओ, गन छुपाओ, गन छुपाओ, हाँ छुपा ली। तो इसे लगेगा कि कोई वॉन्डरर है। यहाँ पे एक बंदा खड़ा है भाई, इसके पास गन नहीं लग रही मेरे को, पर इसने अंदर खबर कर दी ना तो सभी अलर्ट हो जाएंगे। उस चीज़ का हमें ध्यान रखना है। तो भाई अभी हमें इसे स्नाइप करना पड़ेगा, पता नहीं लगना चाहिए कि हम लोग मारने वाले हैं इसे। तो यहाँ से भाई, यहाँ से हमें अपनी स्नाइपर फिर से निकालनी पड़ेगी। निकल जा, हाँ। और हमें छुप के उसे इस पेड़ों के कवर के साथ उस पर एम करके, ओ भाई दो बंदे थे, दोनों को मार दिया, मार डाला बस अब हमने। और कोई दिख रहा है? यहाँ से दिख रहा हो जो भाई साहब, यहाँ पे दिख रहा है एक बंदा, यहाँ पे दिख रहा है, ये देखिए, इसे भी पता चल गया तो बहुत मुश्किल होगी। लगता है घर के अंदर कोई नहीं है, ये लोग बाहर गए हुए हैं डॉन मेरे ख्याल से, मेरे को ऐसा लग रहा है, क्योंकि भाई यहाँ पे एक सिक्योरिटी गार्ड मेरे को दिख रहा है, पर मुझे इस सिक्योरिटी गार्ड को ना चकमा दे के ही मारना पड़ेगा। इसको मैं ऐसे नहीं मार सकता, इसको मेरे को थोड़ा चकमा देना ही पड़ेगा। मैं एक नॉर्मल बंदे की तरह अंदर घुसूंगा, जो कि नॉर्मली आता है ना ऐसे मिलने के लिए, या फिर इनसे कुछ, इनको लगेगा कि मैं कुछ पूछने आ रहा हूँ इनसे, तो उस बेसिस पे मैं अपनी गन निकालूंगा और सीधा इन पे फायर करूंगा, क्योंकि मेरे को और कोई तरीका नहीं नज़र आ रहा इनको मारने का, क्योंकि स्नाइपिंग तो हो नहीं सकती। वहाँ जाना पड़ेगा मेरे को स्नाइपिंग के लिए भाई, और वहाँ जाना अलाउड भी नहीं है अभी, तो पोर्ट बंद है। तो मेरे को घुस के कितने लोग दिख रहे हैं यहाँ पे? मेरे को दिख रहे हैं चार लोग, दो आगे और दो यहाँ पे। तो भाई मेरे ख्याल से इन्हें पता नहीं लगा है, तो मेरे को इनको घुसते ही, इनको भनक भी नहीं पड़ी अभी तक कि कोई आया है, इनका ध्यान कहीं और ही है या कुछ ख्यालों में खोए पड़े हैं ये लोग। तो मैं चुपचाप गन लेता हूँ और सीधा अंदर घुसते ही मैं फायर करता हूँ इन पे। ये ले भाई, और भाई ये बंदे को मार दिया हमने, और ये बंदे को मार दिया यहाँ पे।
और कोई है यहाँ पे? मेरी इस बंदे से अभी बात हुई है और मैंने इसको इसलिए नहीं मारा अभी तक क्योंकि ये कहता है कि ये मेरे साथ है और ये मुझे जानता है फ्रैंकलिन, और ये उन्हीं, उसी बंदे का दोस्त है जिसने क्या कहते हैं मुझे गन्स वगैरह अरेंज करके दिए हैं, तो ये उसी बंदे का दोस्त है, इसीलिए मैं इसे नहीं मार रहा हूँ। पर बाकियों को मैंने मार दिया है शायद। और देखने हैं बंदे हैं या नहीं। भाई आराम से मत चलो। और ये यहाँ पे एक मरा पड़ा है, ये इसे मार दिया यहाँ पे मैंने, इसे मार दिया यहाँ पे भी। और गाइस और यहाँ पे एक है, इसे पता ही नहीं है हम आए हैं। ये ले भाई, मेरे को अंदर देखना पड़ेगा कोई है या नहीं। अब कहीं कोई बंदा ही ना निकला है। मेरे ख्याल से यहाँ से एंट्री नहीं है शायद, यहाँ जा सकते हैं। घुस तो गए हैं हम, पर अभी हमें पहले बाहर ऊपर देखा है भाई, कहीं ऊपर ना बैठे हैं ये लोग। तो पहले एक बार हम लोग ऊपर का पूरा एरिया ना, ओ भाई बंदा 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 दिखा, बंदा दिखा। इसे क्या ही हो गया ये, ये क्या हो गया इसे? <laughs> वो बंदा बाहर कूदने की कोशिश कर रहा था क्या हेडशॉट खा के। और भाई ये, ये किधर गया ऊपर वाला बंदा? ये उधर ही खड़ा है। अब भाई इसे हमें शायद यहीं से देखना पड़ेगा, वरना क्योंकि इन्हें लग रहा है कि प्रैक्टिस चल रही है नीचे गोली की आवाज़ से। भाई इसे मुझे यहीं से ख़त्म करना पड़ेगा, अगर मैं ऊपर चला गया तो इसके पास जो शॉटगन है इसने उसी से मुझे ठोक देना है। तो भाई ध्यान से, ये ले। हाँ भाई कोई है तो नहीं इस साइड पे अभी। ये खड़ा, ये खड़ा एक बंदा, इसे नहीं पता चलना चाहिए हम लोग यहाँ पे हैं। हमें दबे पाँव जाएंगे, इसके थोड़ा पास जाके ख़त्म करेंगे इसे। भाई साहब देखते रहे उधर, देखते रहे उधर। चलो ऊपर चलते हैं। ये तो अपना ही भा-, दोस्त है तो कोई टेंशन की बात नहीं है। भाई ये एम्बुलेंस की आवाज़ है, पुलिस की आवाज़ है, पता नहीं गोलियों की आवाज़ सुन के ना आ गए हों ये लोग। ओ भाई पुलिस है, पुलिस इस साइड ना आए बस, पुलिस ना आ जाए बस, और कुछ नहीं चाहिए हमें। और भाई यहाँ पे कोई है? देखना पड़ेगा भाई। यहाँ पे ये तकिए वगैरह थोड़े ऐसे उल्टे सीधे हुए पड़े हैं, मेरे ख्याल से यहाँ पे अभी सो के गए हैं कोई। I mean सुबह सुबह उठा होगा और सन बाथ लेके अंदर गया होगा शायद, अगर ये घर पे है तो। तो भाई अंदर पहले देख लें हम लोग। यार अंदर घुस। हम्म। ओ भाई यहाँ पे कोई है? नहीं है, यहाँ पे कोई नहीं है। यार इनके पास गुंडे बहुत कम है शायद, ये अभी इन्होंने ये गुंडे ज़्यादा नहीं है मेरे ख्याल से इनके पास, इसीलिए इन्होंने भाई कमरे तो शानदार बना रखे हैं।
और भाई वाह यार क्या व्यू मिल रहा है, क्या व्यू मिल रहा है भाई, यहाँ से सही व्यू मिल रहा है। और ये यहाँ पे बैठ के अभी कोक कोक और चिप्स वगैरह खा के मेरे ख्याल से ये लोग नहाने गया था बंदा जो यहाँ पे है ना, ये यहाँ पे बंदा है जिसका ये घर है, जो डॉन है यहाँ का, इस एरिया का डॉन है वो माफिया अभी शायद यहीं पे नहा के ऊपर वाले फ्लोर पे नहा के गया है भाई। ये टीवी भी देख रहा था, कार्टून देख रहा था, कैसा माफिया है, कार्टून देखता है। चलो कोई बात नहीं, अभी हमने देखना है कि यहाँ पे कोई है तो नहीं। यहाँ पे नहीं, वार्डरोब है भाई इसका। चलो पहले बंदे को मारे हम, किधर है वो बंदा, ढूंढते हैं उसे। ऊपर तो हमें मिला नहीं, तो हमने पूरा छान मारा ऊपर और मिला तो है नहीं हमें। पर अभी मेरे को शायद कोई दिखे हैं यहाँ से, शायद अंदर हैं बंदे, मेरे को लग रहा है। ये देखा भाई, ये हमारा इंतज़ार कर रहे हैं, ये इंतज़ार कर रहे हैं कि हम लोग आएँ और ये हमसे बदला लें, मतलब जो बाहर बंदे मारे हैं वो बदला ले। मेरे को इनको पता चल चुका है, इन्हें खबर है, मेरे ख्याल से इन्हें खबर है। तो अभी हम क्या करेंगे, इनके मुंह उस साइड थे जब मैंने देखा था, तो भाई एक ग्लांस ही देखा था। अब हमने पीछे से चलना है, दबे पाँव दबे पाँव दबे पाँव जाना है। भाई ये बंदे खड़े हैं भाई, अपने दो गार्ड्स के साथ खड़ा हुआ है ये, और ये वही माफिया है शायद। ये सेंटर में जो खड़ा है ना, यही वो डॉन है, क्योंकि वो कहते हैं कि इसकी सबसे पसंदीदा जो गन थी ना वो जैक हैमर थी। हमें देखना पड़ेगा कि ये जैक हैमर वाला बंदा ही है या कोई और है, तो हमें छुप के पहले देखना पड़ेगा। ओ भाई वो अंदर खड़े, ओ नहीं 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 नहीं, इसे इसे दिखा नहीं शायद, बाहर शाम हो गई है तो इसे मेरे ख्याल से ये काले काला शीशा है सेंटर का और इसे दिख नहीं रहा बाहर शायद। पर भाई इसने मेरे ख्याल से इसने जैक हैमर ही रखा हुआ है और इसके दो बंदों के पास मेरे ख्याल से कोई और नॉर्मल गन्स हैं। तो भाई जैक हैमर के अगर हम अंदर से यहाँ से जाते हैं ना तो हम पिटेंगे, हम बहुत ही भयंकर, उसके एक जैक हैमर और हम लोग गए। तो हमें पीछे से घूम के ही आना पड़ेगा भाई, और कोई ऑप्शन नहीं है हमारे पास। इस पेड़ से छुप के ऐसे भाग के हम लोग जाएंगे अभी। भाई साहब उसने एक्सपेक्ट ही नहीं किया होगा कि यहाँ से आएंगे हम करके। भाई ये कैसे इसके थ्रू बाहर आया, अब क्या फंस गए हम? नहीं यार भाई बाइक्स देखो, शायद गैराज में कुछ और भी पड़ा हुआ है, मैंने देखा नहीं है अभी, पर अभी देखना है। तो हम फिलहाल पहले इस बंदे का गेम खत्म कर देते हैं। हम अंदर आ चुके हैं, हम अंदर आ चुके हैं अभी और हमने इसे अभी के अभी ख़त्म करना है। पहले हम उड़ाएंगे इसके बंदे को और बंदे को और इसे मार दिया। भाई ये तीनों मर चुके हैं। किसी ने पिस्टल चलाई, शायद इसी बंदे ने पिस्टल भी हाथ में पकड़ रखी थी। ओ भाई ये क्या वही इंसान है? ये क्या वही इंसान है? अरे भाई ये वही था। अरे ये तो उसका भाई था, ये तो उस ड्रग माफिया का भाई है भाई। ओहो, हमने उस ड्रग माफिया के भाई को मार दिया है और हमने इस ड्रग माफिया के भाई को मार दिया है भाई। हम तो गए अब। अब वो ड्रग माफिया को अगर ये बात पता चली तो उसने पता नहीं सीसीटीवी वगैरह लगा रखी है यहाँ या नहीं, पर भाई अब हमने कब्जा करना और हमारे बंदे यहाँ पे खड़े करने, तो बंदे हमें इकट्ठे करने पड़ेंगे उससे पहले कि इसके भाई को पता लगे। भाई ये तो ड्रग माफिया का भाई है यार, यहाँ के ड्रग बिगेस्ट ड्रग डीलर का भाई है ये तो। ओ हो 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 तो भाई पर हमें जैकपॉट मिल चुका है भाई। हम लोगों ने जो घर लूटा है एकदम तगड़ा घर है, धांसू घर है भाई। और पूरा मिशन प्लान करते करते मेरे ख्याल से एक पूरा दिन निकल गया इसका। और यहाँ पे बारबेक्यू भी बना सकते हो आप, और यहाँ पे बारबेक्यू बना के साथ में बैठ के खा सकते हो। भाई क्या ही घर मिला है यार, बढ़िया। तो जैसे कि हमारा दोस्त है, ये हमें कुछ नहीं करेगा। अभी हमें देखना है कि यहाँ पे है क्या अंदर भाई, हमारे लिए क्या खड़ी है अंदर। नहीं नहीं नहीं, खोल ले, खोल ले। ओए होए होए होए, सुपर कार लग रही है भाई मेरे को ये। ये या तो कोई स्पोर्ट्स कार लग रही है मेरे को, तो सबसे ज़्यादा जो लग रही है स्पोर्ट्स कार लग रही है। वही नाम क्या है इसका, बेस्टिया जी टी एस, पता नहीं कुछ तो नाम दिया हुआ है। पर भाई ये मेरे को ला फेरारी जैसी लग रही है, कुछ ना कुछ थोड़ी बहुत ला फेरारी जैसी लग रही है। सिंबल भी इन्होंने लगभग नहीं, पर वो जो ऐसे ऐसे वाला सिंबल है वो एकदम लैम्बोर्गिनी का लग रहा है। और भाई बाइक देखो, ओए होए, ये कौन सी बाइक हो सकती है भाई? मेरे को तो ये अपाची लग रही है, थ्री टेन, अपाची थ्री टेन के काफ़ी चांसेस हैं भाई। ओए होए होए होए, कोई आया है शायद, कोई आया है क्या? देखना पड़ेगा हमें। मुझे बाइक की आवाज़ है यहाँ से भाई, कवर लेके, कवर लेके देखेंगे हम। कोई आया है दरवाजे से? नहीं, कोई नहीं आया। बढ़िया है, हम गन को अंदर रख लेते हैं भाई। और वहां पे भी एक और बाइक देखी थी हमने, वो कौन सी थी? वो भी कोई स्पोर्ट्स बाइक थी शायद। चलिए जल्दी फटाफट देखते हैं हम। अरे भाई ये रेप्सॉल लग रही है मेरे को, रेप्सॉल ही लग रही है भाई। क्या ही बाइक है यार, स्पोर्ट्स बाइक। स्पोर्ट्स बाइक्स का बहुत शौक था लगता है ड्रग माफिया के भाई को। तो अभी हमने एक राइड पे जाके आते हैं इस गाड़ी के साथ, देखते हैं भाई गाड़ी क्या मस्त चलती है करके। और ये सिक्योरिटी वाला बोला कि भाई मैंने फ़ोन कर दिया अपने बंदों को और तुम्हारी सिक्योरिटी के लिए ये घर जो तुमने अक्वायर कर लिया है तो ये इस घर की, ये घर तुम्हारा हुआ और इसकी सिक्योरिटी के लिए मैंने बंदे बुला दिए हैं, पर उसे पे करते रहने का मतलब जो कॉन्ट्रैक्ट है वो तुम्हारा ही है, तुम ही ने करनी है उन, उन लोगों को पे। मैंने कहा कोई चक्कर नहीं भाई, तू मंगा तीस चालीस बंदे मंगा ले जो इस घर की रखवाली करे, क्योंकि भाई अब हमने ये घर, ओ क्या था ये, हमने चिड़िया मार दी। ओए हाय यार, यार I am so sorry, I am so sorry चिड़िया, मेरा मोटिव बिल्कुल ये नहीं था कि मैं आपको उड़ा दूं, पर आप कब सामने आए मेरे को पता नहीं चला, पर कोई बात नहीं। चलो अभी फ्रैंकलिन ने ये घर जो अक्वायर कर लिया है तो पूरा घर उसका हुआ। और भाई निकलने का तरीका क्या ही मस्त है भाई। और ये ऑटोमेटिक गेट भी है, ओए होए ऑटोमेटिक गेट, और चलाने का मज़ा भी आएगा भाई अब तो गाड़ी। ओहो सुपर कार, क्या ही सुपर कार है यार, उड़ रही है ये तो एकदम। लाइट तो जलाई नहीं थी हमने, अभी लाइट जला ली है। और भाई क्या ही उड़ रही है, वाओ। 107 माइल्स पर आवर स्पोर्ट्स कार है ये, पूरी प्रॉपर स्पोर्ट्स कार है ये। और ये स्पोर्ट्स मोड पे चला रहे हैं 111, 112। ओ भाई स्ट्रेट लाइन स्पीड देखो 111। ओ भाई यहाँ से ट्रैफिक ज़्यादा हो रहा है। ओ भाई धुएं भी छोड़ रही है यार ये तो, क्या ही कार है भाई, क्या कार है यार। चलो घुमा लेते हैं इसे हम, अभी हम चलते हैं। अरे वाह यार धांसू कार मिली। आ, ठुकना नहीं, ठुकना नहीं, बहुत ही मुश्किल से एक गाड़ी मिली है हमको, और वो भी एकदम प्यारी सी।
भाई एक काम करना पड़ेगा हमें, हमें लगता है कि हमें एक गाड़ी बेचनी पड़ेगी। चलाने में तो एकदम मस्त है, पर हमें लगता है कि हमें एक गाड़ी बेचनी पड़ेगी, क्योंकि, क्योंकि अगर हम ये गाड़ी बेचेंगे तभी हमें कुछ पैसे वैसे आएंगे और हम अपने जो बंदे वो सिक्योरिटी वाले ने बुलाए हैं हमारे घर के लिए, उन लोगों को हम लोग तनख्वाह वगैरह दे पाएंगे, क्योंकि अभी बेसिकली तो खर्चा वही है। तो भाई पर गाड़ी की स्पीड देखो यार, क्या उड़ रही है ये गाड़ी। तो गाइज अभी के लिए इस वीडियो के लिए इतना ही था। और वीडियोस अगर आपको ये एपिसोड पसंद आया हो तो भा-, भाई अगर आपको, ओ हमने गलती ले आए हम लोग, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो गाइज तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को और प्लीज़ उस लाइक बटन को भी हिट कर दें सो that मैं और वीडियोस बना सकूं और आपको और अच्छी तरह से एंटरटेन कर सकूं और एपिसोड्स लेके आ सकूं इस, इस Series के, कि आगे फ्रैंकलिन क्या-क्या करता है, क्या-क्या मिशंस मिलते हैं इसे करने के लिए। और बहुत ही थग वॉर होने वाली है अभी, क्योंकि इसके जो ड्रग माफिया है ना, यहाँ के इस एरिया के जो ड्रग माफिया है, उन्हें पता चल चुका है कि इनका जो बंदा है, इसका जो भाई है वो मर चुका है। तो अब उसने वहाँ पे प्लान बनाना शुरू कर दिया और उसे ये भी पता चल चुका है कि फ्रैंकलिन ने बंदे बुला लिए हैं यहाँ पे, तो कल सुबह तक वो बंदे सब आ जाएंगे। तो अभी के लिए जो है वो प्लान कर रहा है, या तो वो रातों रात आ सकता है या तो फिर प्लान कर रहा है। जहाँ तक मुझे लगता है कि वो प्लानिंग ही करेगा, क्योंकि रातों रात इतनी दूर ट्रैवल करना उसके लिए बहुत मुश्किल होगा, क्योंकि वो कंट्री में ही नहीं है अभी, वो कंट्री से ही बाहर है। तो फिलहाल अभी हम लोग इस एपिसोड को यहीं पे एंड करते हैं। Thank you so much for watching. Have a great day. Bye bye.